हेलो एवरीवन दिस इस विकास सर प्रम अश्रतेज अगेडमी पुने एंडिया रिटेन एग्जामिनेशन में इंडियन रेलवेस के ऊपर प्लस उनके हेड़कॉर्टर्स के ऊपर हर साल एक कोश्चन्स आता है तो उसी टॉपिक के बारे में हमां आज यहाँ पे डिसकस करें इंडिया रेलवेस का नेटवर्क पूरे इंडिया में इंडियन रेलवेस का प्रापर अधे के लिए इंडियन गवर्मेंट्स को अलगलब झॉन्स में दिव्याएट किया इस जून कि Brittany सब्स्क्रांट इसरी जब नीचे आते हो तो वहाँ पे हूंगा साउथ जोन इसी लिए साउथ डारेक्ष में प्रेजन रेजन इसलिए उस जोन को recuperation Flot कि हर lease का proper functioning होने के लिए उसका हेट होता है अगर हम जोन की बात करते हैं तो इंडिया में से 18 और उनके 18 हेटकॉर्ट्रस हमें दिखाई पड़ते हैं सभी एक प्लस जोन आपको याद रखने पड़ेंगे लेकिन डरने की बात नहीं है हम यहां पर इक अलब ट्विक से उनको याद करेंगे सबसे पहले सबको डायरेक्शन से प्रिजेंट रहता है सबको । sources मालूं है यानि नौर्थ कहा पर आता इस्ट कहा पर है सौट अइंड वेस्ट all that things हम यहां पर क्या करेंगे जब नौर्थ में जाएंगे तो वहां पर जो नौर्थ रिल्वेस का हेंटकॉटर होगा उसे वहां पर फूट करेंगे तो इस अब जैसे आप स्क्रीन में प्लट किया है, तो Mumbai क्या है, अभुनबाई Central Railway Zone हेड्सक्राइट में आता है, इसलिए कि कॉलकाथания इसलिए इसलिए कि कॉलकाता इसलिवे जोन का हेड्कॉटर है, चिननाई म selfish, Mumbai on west side and Delhi on north side so कि इन दोनों हेड्कॉटर के बीच में फिरसे अलग-अलग जोन्स के हेडकोर्टर प्रेजिंट है जैसे कि Central Side and Eastern Side में हजीपूर नाम का एक सिटी है जो बिहार में आता है ऍट इस दे हेडकोर्टर उप इस्तन Central Railway Zone of इंडिया जब नीचे आते हो South and Central के पीश में वहाँ पर प्रेजंट होगा सौथ सेंट्रल लेलवेजून और उसका इंटकॉट राता है सिकंद्राबाद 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 इसके लास में पूरा का है अलाबाद के बाद सिकंद्राबाद सिकंद्रा ऐसे वी आप चीज़ियार करूं कि तरफ क जैपूर से अपना नॉर्थ साईड में इसलिए जैपूर देखा है हैं कॉरक्फूर नौर्थ इसर्ण लेलबेस कोलकातान सौंथ एससेंद कुपली होगा संथ वेस्ट रेलबेस होगा हेड़कॉर्टर है सेंट्रल और सौथीस्थन साइड के बीच में जो एक सीटी है विलासपूर बिलासपूर इडिज हेटकॉर्टर ऑफ सौथ इस्थन सेंट्रल रेलेवे जोन अपही देखो इस्थन साइड में जो काफी सारा हमारा एक्सपोर्ट होता है तूं कोस्ट तो दो हमारे रेलिवे जोन का अगे जब हम साउथ में जाते तो वहाँ पे विशा का पटनाम एक सिती आता है वो बना है साउथ सेंट्रल सब साउथ कोस का रेल्वे जोन का हेड्कॉर्टर सारी चीज़े हमने यहाँ पे देख लिए लेकिन बचता है अपना नौर्ध जोन नौर्ध इस्तन जोन वहाँ का हेड्कॉर्टर है गोवार्टी और उस जोन का इतनाम है नौर्ध इस्तन फ्रंटियर रेल्वे जोन उप इंडिया इंडिया में रेल्वे इसको छोड़ के मेटरो भी आती है तो मेटरो का हेड़कॉर्टर आता है बड़कता में एक यसे भी हेड़कॉर्टर प्लस उनके रेल्वे जोन अभी कुछ पाइक्चुल डाटा के बारे हम देखिएगे अगर हम बात करतें बिगेस लार्जेस रेल स्टेशन पर जाते हो तो वहाँ पर दिखाए देता है समुत्र सत्नाई से ऊची कितनी है तो ऐसा गुबली जो एक जो एक कॉर्ट रहे जोन को सबसे हाइएस इलिवेशन पर बेस्ट है उसके बाद में हम लास्ट वाला स्लाइट देहेंगे जिसमें सबसे न्यूली फ्रॉम सबसे नया वाला पहुआ है अगें दिस इस बिगेस रेवेन्यू जनरेटी रेलवे जोन सब इंडिया सो बच्चों हमने आज एक इंपोर्टन टॉपिक डिसकस किया है ऐसे ही टॉपिक्स के लिए हमारे साथ कनेक्टेट रहा है थैंक्यू